जी, ये भी बड़े मज़े का टॉपिक है, थोड़ा सा कम रिलेटेड है क्योंकि इसमें फॉर्म्स का ज़्यादा इस्तेमाल है, लेकिन फिर भी color composition को समझने के लिए और एक्चुअली color composition की इम्पोर्टेंस और उसके जो फेमस यूज़ है ना, उसको समझने के ज़रा जल्दी से हम देख लेते हैं कि कौन कौन सी काफ़ी सिंपल लेकिन काफ़ी मशहूर color compositions हैं। ये आपको पता ही होगा। अब सोचने की बात है, आप मुझे पूछेंगे कि ये कौन सा color है, वाइट और ब्लैक, ना वाइट color है ना ब्लैक color है। तो मैं ये आपको बताऊँ कि वाइट तो color है, दुनिया के सारे color वाइट ही हैं। ब्लैक के बारे में थोड़ा सा मुझे शक होता है कि शायद ये color को वैसे भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जो आपका स्पेक्ट्रम है उसमें ब्लैक तो एग्जिस्ट नहीं करता, आ, लेकिन अब आपको इसको वैसे भी आई थिंक स्वूश कहते हैं या स्विश कहते हैं, ये एक बड़ा मज़े का साइन है। अब ये जो जो भी मैं आपको दिखा रही हूँ ये समझें लोगोज़ हैं। ये लोगोज़ को मैंने चूज़ इसलिए किया किया है क्योंकि लोगो में रंग जी अस्सलाम वालेकुम। एक और बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, छोटा सा है लेकिन ज़रा जल्दी से उसको देख लेते हैं। वो ये कि simple yet famous color compositions कौन सी हैं, क्योंकि कई दफ़ा होता है कि आपको अभी जैसे तक अभी तक जो आप color composition को पढ़ रहे हैं, कोई ज़रूरी नहीं कि आपको ये समझ आए कि इसका एक्चुअल इस्तेमाल क्या है। इस color composition का सबसे बड़ा जो इस्तेमाल होता है वो आपकी ब्रांड आइडेंटिटी बनाने में लगता है कि अगर किसी ने अपना लोगो या कोई ऐसा साइन, अपने ब्रांड का साइन के अंदर color यूज़ करना हो तो उसके अंदर बहुत लंबी चौड़ी रिसर्च होती है, क्योंकि एक दफ़ा वो साइन बना लें तो उसको चेंज करना कोई इतना आसान नहीं है। अब ये दुनिया के फेमस तरीन साइंस में से एक है, आई डोंट नो उसको स्वूश कहते हैं या स्विश कहते हैं, मेरे ख्याल में स्वूश कहते हैं। नाइकी का साइन है, पर आप मुझे कहेंगे कि इसमें ब्लैक एंड वाइट में क्या कमाल है, एप्पल के साथ भी यही है। ये डब्ल्यू डब्ल्यू एफ का, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ जो वाइल्ड लाइफ है, वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ है, उसका साइन है, ब्लैक एंड वाइट है। अब आप सोचेंगे कि ब्लैक एंड वाइट तो color नहीं है। अब मैं ये कह रही हूँ कि वाइट तो डेफिनेटली color है क्योंकि दुनिया के सारे color वाइट में। हाँ, ब्लैक color नहीं है क्योंकि आपके जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम है इसमें ब्लैक एग्जिस्ट नहीं करता, ब्लैक को color एज सच कंसिडर नहीं करते। लेकिन जितने भी आपके लोगोज़ हैं उसमें जो सबसे ज़्यादा चीज़ जो इम्पोर्टेंट होती है ना, वो color से भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट ही होती है कॉन्ट्रास्ट, कि बैकग्राउंड और जो भी आपने लिखा हुआ है उसके अंदर शदीद तरीन कॉन्ट्रास्ट होना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा कॉन्ट्रास्ट हो, जितना ज़्यादा कॉन्ट्रास्ट होगा उतनी जल्दी वो नज़र आएगा। तो ये समझें कि लोगोज़ या इंसिग्नियाज़ की ये एक मजबूरी होती है कि वो आ, कि वो कोशिश करते हैं कि पॉजिटिव और नेगेटिव यानी फोरग्राउंड ऑब्जेक्ट और बैकग्राउंड के अंदर बीच में मैक्सिमम कॉन्ट्रास्ट हो सके, क्योंकि वो जितना ज़्यादा कॉन्ट्रास्ट होगा उतना ज़्यादा विजिबल होगा। तो उस उस हिसाब से अगर देखें तो ब्लैक एंड वाइट को भी आप लोगोस की दुनिया में बहुत इंपॉर्टेंट color समझते हो। अब सिर्फ आप ये चेक करते जाएं कि आ, किस किस्म के color लोगों ने यूज़ किए हैं। कुछ भी हो उसमें दो color ज़रूर होंगे, एक बैकग्राउंड का एक फोरग्राउंड का। तो इवन इसमें भी वाइट और ब्लैक है भी, तो ये दो color तो डेफिनेटली हैं। फिर आगे आप ऐसे देखेंगे लोगों जिनके दो से ज़्यादा हैं, तीन चार पाँच भी कलर्स हैं, लेकिन ज़रा आप ख़ुद से मेरे कहे बगैर नोटिस करें कि किस किस्म की कॉम्बिनेशंस color के जो है ना वो लोगों ने बनाए हुए हैं और वो कितने सक्सेसफुल हैं और आपका उसके के बारे में क्या ख्याल है। क्योंकि इससे पहले जो मैंने color कॉम्पोजिशन बनाने का जो मैंने आपको एक पहले फ्यू टिप्स दिए थे, उसमें ये भी था कि आप पूरे color व्हील में से कोई भी रंग उठा लें। तो वो काफ़ी अजीब लग रहा था मुझे भी थोड़ा कि ये तो इतने इंटेंस ह्यूज़ हैं, तो इनमें से आप जब color उठाओगे तो वो तो बहुत ही बोल्ड चीज़ बनेगी। लेकिन बात यह कि जो मध्यम color स्कीम्स होती हैं उनका भी कोई फ़ायदा होता है, यूज़ होता है, और जो बहुत बोल्ड किस्म की color कॉम्पोजिशन भी होती हैं उनका भी कोई ना कोई फ़ायदा होता है। इनफैक्ट ये सारा लेक्चर उसी फ़ायदे के बारे में। अब बस आप इसे देखते जाएं, ये भी दो color हैं, ब्लैक और वाइट। अगर ब्लैक और वाइट ही आपकी ब्रांड आइडेंटिटी को लोगों के दिमाग में बिल्कुल फिट कर दे तो आपको color की क्या ज़रूरत है। इसका मतलब है ब्लैक एंड वाइट को भी आप जो कहते हैं ना कि हल्का नहीं लेना चाहिए। सबसे एक्चुअली पावरफुल जो color कॉम्बिनेशन, जो color कॉम्पोजिशन है वो ब्लैक और वाइट में ही बनती है। एक ही color मैं मानती हूँ उसको, क्योंकि वाइट है और रेड है, लेकिन इसकी शेप ने और इसके रंग ने ख़ास तौर पे आराम से मुझे बता दिया ये क्या है। एक ही color, सॉरी दो color, बैकग्राउंड और फोरग्राउंड, दो color, सिर्फ दो color, दो color, दो color, ये सब के सब आपको अब ये बैकग्राउंड के ऊपर दो। अब ये भी आप सोचें कि क्यों इन सब की बैकग्राउंड वाइट है, ये भी एक सोचने की बात है। इनफैक्ट ये मेरा आपसे क्वेश्चन है, आपकी इंटेलिजेंस का चेक है कि आप ये बताएं कि ये वाइट क्यों है बैकग्राउंड। अब ये दुनिया के फेमस तरीन जो हैं वो लोगोज़ हैं कि उनको उस, उसके प्रोडक्ट के बारे में अंडरस्टैंड करने के लिए आपको एक सेकंड नहीं लगता, आपको खुद पता चल जाता है। और इनफैक्ट अब जैसे ये स्टारबक्स है तो उसका ग्रीन अगर ज़रा सा भी फ़र्क ग्रीन होगा तो आप एकदम नोटिस करेंगे कि कुछ मसला है, या मेरी आंखों में मसला है, या इन्होंने कोई नकली चीज़ बनाई हुई है।
आप ये भी देखें कि जो स्टारबक्स के नकल में जो बनते हैं, कई लोग होते हैं जो कि कॉपीराइट की परवाह किए बगैर स्टारबक्स की या बड़े ब्रांड्स की नकलें करते हैं तो वो थोड़ा सा रंग चेंज कर लेते हैं, क्योंकि ज़रा सा भी रंग चेंज करने की वजह से वो एक डिफरेंस क्रिएट कर लेते हैं। वो कहते हैं कि जी ये ग्रीन तो उनका है, हमारा तो स्लाइटली डिफरेंट है, पर डिफरेंट तो है। तो इस तरह समझें कि ये कॉर्पोरेट दुनिया में इस इस कॉर्पोरेट तो नहीं है, ये मोर ऑफ कहना चाहिए कम्युनिकेशन की दुनिया, इसमें इस तरह की चीज़ें color की वजह से बहुत मेजर झगड़े होते हैं और बड़ी मेजर क्लेम्स जो है ना वो बनते हैं। इसमें अगर अंडरग्राउंड ना भी लिखा होता तो मुझे ये फ़ौरन पता चल जाता कि ये क्या है, क्योंकि ये color और ये कॉम्बिनेशन बिल्कुल मेरे लिए क्लियर है। अंडरग्राउंड ना भी लिखा होगा तो मुझे पता होगा कि सड़क पे चलते चलते अगर मुझे ये साइन नज़र आएगा तो मुझे पता चल जाएगा कि ये क्या है और मैंने क्या करना है। तीन color, तीन color, अब ये सारे आपको तीन color वाले नज़र आ रहे हैं। और अब देखिए कि अक्सर फिर पीछे जाते हैं, अक्सर जो है बहुत ही कॉन्ट्रास्टिंग है। इसमें साथ साथ वाले कलर्स कम हैं, अक्सर बहुत ज़्यादा कॉन्ट्रास्टिंग है। नीला और लाल दो बेसिक, लाल और काला समझे बहुत स्ट्रांगली ऑपोजिट, दो बेसिक, पीला और लाल दो बेसिक, और बेसिक के भी बेसिक तरीन खालिस तरीन रंग। ये बड़ी मज़े की कॉम्पोजिशन है। इसको आप कहेंगे कॉम्प्लीमेंट्री कलर्स, कि नीला का कॉम्प्लीमेंट्री होता है उसके ऑपोजिट के दो प्राइमरीज, दो प्राइमरीज जो होंगे वो येलो, येलो और रेड का जो मिक्सचर है वो ऑरेंज होगा, तो ऑरेंज जो है वो इसका कॉम्प्लीमेंट्री है और कॉम्प्लीमेंट्री भी है और ऑपोजिट भी है बिल्कुल। यानी इसमें भी जो दो color उन्होंने यूज़ किए हुए उसमें ख्याल रखा हुआ है कि बहुत दूर दूर के color हों। ये भी तकरीबन ऐसे ही है। अब इन दोनों को ख़ास तौर पे देखें कि कोई वर्ड भी नहीं यूज़ हुआ हुआ, कोई वर्ड नहीं यूज़ हुआ हुआ, लेकिन जिस तरीके से ये color चेंज होता है इंस्टा का, अब ये पुराने ज़माने का लोगो नहीं है। पुराने ज़माने में इतनी टेक्नोलॉजीज़ और इतनी आ, कहना चाहिए कि आ, ऐसे मैकेनिज्म नहीं थे कि हर दफ़ा जब आप लोगो बनाएंगे वो इतना ही परफेक्ट बनेगा, ऐसे ही स्मूथली उसका रंग चेंज होगा। लेकिन आजकल की चूँकि color टेक्नोलॉजीज़ और हर चीज़ इतनी ज़बरदस्त है, दूसरी बात है कि बहुत ही लिक्विड किस्म की जैसे रेटिना टाइप आपकी जो एंड्रॉयड की जो आपकी स्क्रीन होती हैं वो इतनी लिक्विड ही होती हैं कि उसमें ग्रेन तकरीबन तकरीबन क्या बिल्कुल ख़त्म ही हो गया, वैसे लगता है जैसे पानी के ऊपर इमेज है। तो जब आपकी टेक्नोलॉजी शो करने वाली टेक्नोलॉजी इतनी स्मूथ होगी तो उसका मतलब है कि फिर जो लोगोज़ यानी बेसिक लोगोज़ भी हैं उसमें भी रंग जो है उसकी बहुत ज़्यादा आपको वैरायटी मिल सकती है, बड़ी देखिए जैसे स्मूथली चेंज हो रहा है। अब मज़े की बात ये थी कि देखें ये color येलो से ऑरेंज से रेड, तो ये नेचुरल है, ये नेचुरल फ्लो है कि ये आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में भी आपको यही तरतीब है और इसी तरह बदलता है। लेकिन यहाँ से जो पर्पल हुआ है, अब ये पर्पल बड़ा फ़र्क पर्पल है इससे, बेशक रेड ब्लू की तरफ जाएगा तो पर्पल में जाएगा, लेकिन ये पर्पल की टोन जो है ना ये थोड़ी फ़र्क है, तो इस वजह से ये काफ़ी ज़रा एक ड्रामेटिक सा लगता है। Primary, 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 secondary. Thank you.